यदि कोई ऑब्जेक्ट बदलते समय के अनुसार अपनी पोजीशन को चेंज करता है तब हम कहते हैं कि वो ऑब्जेक्ट MOTION में है। जैसे कि आपने शुरुआत में यह नोटिस किया कि इस बॉल की इस पोल से दूरी टू मीटर की है और एक मिनट बाद भी इनके बीच की दूरी टू मीटर की है, दो मिनट बाद भी और तीन मिनट बाद भी। तो इसका मतलब यह है कि बदलते समय के अनुसार इस बॉल की पोजीशन चेंज नहीं हो रही है, इसलिए हम कहेंगे कि यह बॉल MOTION में नहीं है बल्कि रेस्ट में है। और यदि वह बॉल बदलते समय के अनुसार अपनी पोजीशन को चेंज करता तब हम कहते कि ये बॉल MOTION में है। कंसिडर कीजिए कि आप स्पेस में हैं और आपके सराउंडिंग्स में कुछ भी नहीं है और आपको कहा गया है कि आप पता कीजिए कि आप खुद MOTION में हैं या नहीं, तो उस समय आप नहीं पता कर सकते कि आप MOTION में हैं या नहीं, क्योंकि किसी भी एक चीज़ को देखकर आप ये नहीं बता सकते कि आप अपनी पोजीशन समय के साथ चेंज कर रहे हैं या नहीं। तो इसका मतलब यह है कि MOTION को डिस्क्राइब करने के लिए हमें एक REFERENCE की आवश्यकता पड़ती है और उस REFERENCE को हम FRAME OF reference कहते हैं। FRAME OF reference को चूज़ करने की हमारे पास पूरी आज़ादी है और जाने अनजाने में हम कई बार FRAME OF reference को चूज़ भी कर लेते हैं। जैसे यदि आप प्लेटफॉर्म पर खड़े हैं और एक ट्रेन बाईपास होती है तब हम कहते हैं कि ट्रेन MOTION में है, क्योंकि हमने प्लेटफॉर्म को FRAME OF reference माना है और इसके रिस्पेक्ट में ट्रेन अपनी पोजीशन को चेंज कर रही है। वहीं यदि हम ट्रेन में होते हैं तब हम ये कहते हैं कि बाकी चीज़ें पीछे की तरफ मूव कर रही हैं, क्योंकि हम उस समय ट्रेन को FRAME OF reference मान लेते हैं और उसके अनुसार बाकी सारे ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन को चेंज कर रहे होते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि बाकी सारे ऑब्जेक्ट MOTION में हैं। FRAME OF reference को हम कोऑर्डिनेट सिस्टम से रिप्रेजेंट करते हैं जिसमें एक्स, वाई और जेड एक्सेस होते हैं और इस कोऑर्डिनेट सिस्टम के मुताबिक यदि कोई ऑब्जेक्ट समय के अनुसार अपनी पोजीशन को चेंज करता है तब हम उसे कहते हैं वो MOTION में है। चूज़ किया गया REFERENCE खुद MOTION में भी हो सकता है और रेस्ट में भी हो सकता है, जैसा कि हमने ट्रेन वाले एग्जाम्पल में देखा था। और यदि वो FRAME OF reference एक कांस्टेंट वेलोसिटी से ट्रैवल करता है तब उस FRAME OF reference को हम INERTIAL FRAME of reference कहते हैं, क्योंकि उस फ्रेम में न्यूटन के मोशंस के लॉज वैलिड हैं। और वहीं एक तरफ यदि वो FRAME OF reference एक्सेलरेटेड है, मतलब कि एक कांस्टेंट वेलोसिटी से ट्रैवल नहीं करता है, तब हम उसे कहेंगे कि वो non inertial frame of reference है। और इस FRAME OF reference में न्यूटन्स के MOTION के लॉज वैलिड नहीं होते हैं।
Non inertial frame of reference मतलब कि एक एक्सेलरेटेड सिस्टम में हमें एक फोर्स फील होता है जिसे हम pseudo Force कहते हैं। इस pseudo Force के बारे में हमने पहले भी बात की है। जब वो सिस्टम एक्सेलरेट करता है तब हमें वो फोर्स पीछे की तरफ फील होता है, जब वो सिस्टम डिसेलरेट करता है तब हमें वो फोर्स आगे की तरफ फील होता है। लेकिन न्यूटन के फर्स्ट लॉ के मुताबिक किसी भी ऑब्जेक्ट के एक्सेलरेशन के लिए अनबैलेंस फोर्स अनिवार्य है, लेकिन उस एक्सेलरेटेड सिस्टम में हमारा एक्सेलरेशन होता है लेकिन कोई फोर्स हमारे ऊपर एक्ट ही नहीं करता है। इसलिए न्यूटन का फर्स्ट motion का लॉ इस non inertial frame of reference में इनवैलिड है। Newton second law of motion के मुताबिक force is equal to mass into acceleration होता है, लेकिन इस एक्सेलरेटेड सिस्टम में कैलकुलेशन करते वक्त हमें pseudo Force के मैग्नीट्यूड को भी कंसिडर करना पड़ता है। इस वजह से न्यूटन का सेकेंड लॉ ऑफ motion भी इस non inertial frame of reference में वैलिड नहीं होता है। Newton third law of motion के मुताबिक हर एक एक्शन फोर्स के लिए इक्वल और अपोजिट रिएक्शन फोर्स होता है, लेकिन इस एक्सेलरेटेड सिस्टम मतलब कि non inertial frame of reference में हमारे ऊपर वर्क करने वाला pseudo Force सिर्फ रिएक्शन होता है, उसका कोई एक्शन फोर्स नहीं होता है। इसलिए न्यूटन का थर्ड लॉ भी इस non inertial frame of reference में वैलिड नहीं होता है। आशा करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझा होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you for watching this video.